राहुल सौमित्र, आप देख रहे हैं यूपी लाइव। खबर आपको बताएंगे Baghpat जिले की, चूंकि Baghpat जिले में बेखौफ दबंगों का आतंक देखने को मिला है। यहां पर रेप पीड़िता को जिंदा जलाने की धमकी दी गई है। Baghpat में बेखौफ दबंगों का आतंक है। रेप पीड़िता को जिंदा जलाने की धमकी दी है। रेप पीड़िता को गवाही से पहले धमकी दी गई है। धमकी भरी एक चिट्ठी, एक पत्र मकान के बाहर चिपकाया गया है। पीड़िता के मकान के बाहर बेखौफ अपराधियों को किसी का भी डर नहीं है। पुलिस प्रशासन को अपराधी चुनौती दे रहे हैं। रेप पीड़िता ने प्रशासन से मदद की गुहार लगाई है। दिल्ली के रोहिणी कोर्ट में इसकी गवाही होनी थी। दिल्ली के मुखर्जी नगर में यह पढ़ा करती थी और वहीं पर इसके साथ रेप हुआ था और अब धमकी मिल रही है।
मैं दिल्ली में S S C, S S C की कोचिंग लेने के गई थी। वहाँ पर मेरे गांव का लड़का जिस, जिसका नाम सोरन है, उसने मुझे पेप्सी पिलाई, मतलब कि हम तीनों ने साथ मिल के पी थी। सोरन लेके आया था वहाँ। उसके बाद में बेहोश हो गई। उसने मेरा सेक्सुअल हैरेसमेंट किया और मेरी वीडियो भी बना ली। तेरह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में गवाही है। उन्होंने ये बोला है कि अगर मैं गवाही देने गई तो Unnao जैसा कांड हो सकता है।
ग्राम बिजरौल में कि वहाँ की लड़की है जो दिल्ली में पढ़ाई करती थी, तो वहीं दिल्ली में ही उस एक रेप का मुकदमा एक लड़के के खिलाफ लिखा गया, जिसमें वो लड़का जेल गया था। वो लड़का भी यही बिजरौल गांव का ही रहने वाला है और थाना बड़ौत में वो गांव लगता है। तो आज सुबह जब ये लोग घर पर आए तो देखे उनके घर पे एक चस्पा, एक पोस्टर चस्पा हुआ था। इसकी सूचना मिली थी, पुलिस ने मौके पर गई थी और पुलिस इनके, इनसे तहरीर लेकर के उसमें आवश्यक कार्रवाई करा, विधिक कार्रवाई की जा रही है और उस लड़की के घर पर सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई, वहाँ पर पुलिस लगा दी गई है।
एक रेप पीड़िता के घर पर ये पंपलेट लगाया गया है, ये चस्पा किया गया है हाथ से कि अगर तुमने गवाही दिया तो तुम, तुम्हारा भी हश्र वही होगा जो Unnao केस में हुआ है। उसमें टीम भेज करके पता किया गया। ये मामला जुलाई दो हज़ार अठारह में पंजीकृत हुआ था दिल्ली में। जिस व्यक्ति पे शक था, जो इसमें एक्यूज था, सोरन, उसको गिरफ्तार भी कर लिया गया, उसको जेल भेजा जा रहा है और बाकी जो लड़की है उसको सुरक्षा प्रोवाइड की जा रही है पुलिस की तरफ से। बाकी वहाँ पर शांति व्यवस्था की कोई दिक्कत नहीं है।
तो Unnao जैसे कांड की धमकी मिली है। गैंगरेप पीड़िता को खुलेआम धमकी दी गई है। गैंगरेप पीड़िता को जिंदा जलाने की धमकी दी गई है और कहा गया है कि अंजाम Unnao से भी बुरा होगा। मकान के दरवाजे पर एक पत्र चस्पा किया है, एक चिट्ठी चस्पा की है। रेप पीड़िता ने प्रशासन से गुहार लगाई है और उस पत्र में लिखा यह है कि अगर गवाही देने जाओगी तो Unnao जैसे हालात का सामना करोगी, उससे बदतर स्थिति कर देंगे। ये धमकी दे रहा है वो रेप का आरोपी जिसने इस लड़की के साथ रेप किया था। तेरह दिसंबर को इस मामले में दिल्ली में सुनवाई होनी है। ये लड़की दिल्ली के मुखर्जी नगर में तैयारी करती थी और इसके गांव का लड़का जो आरोपी है वो भी यहीं पर रहकर पढ़ाई कर रहा था और इसी बीच उसको कोल्ड ड्रिंक में नशीला पदार्थ पिलाकर उसने दुष्कर्म किया और एमएमएस बना लिया और लगातार उसे ब्लैकमेल करता रहा। दो संवाददाता हमारे साथ थोड़ी देर में जुड़ेंगे, उनसे बातचीत करेंगे, लेकिन बड़ा सवाल यह है कि आरोपी अभी भी बेखौफ है। हैदराबाद का कांड होने के बाद Unnao में यह मामला सामने आया, उन पर भी कोई फर्क नहीं पड़ा और अब Unnao के बाद Baghpat में इस तरह की धमकी मिली है रेप पीड़िता को। Unnao जैसे कांड की धमकी, मकान के दरवाजे पर एक चिट्ठी, एक नोट चस्पा किया है उसने। रेप पीड़िता ने प्रशासन से न्याय की गुहार लगाई है और उसमें लिखा बहुत क्लियर है कि अगर धमकी इसी तरह देने गई, अगर धमकी ये मिली कि अगर इसी तरह से कोर्ट में गवाही देने गई तो Unnao जैसा हादसा होगा तुम्हारे साथ। ये उस पत्र में लिखा है, उस नोट में लिखा है जो रेप पीड़िता के घर के बाहर चस्पा की गई थी देर रात। अब किसने पता किया, किसने लगाया ये पोस्टर, ये पुलिस जांच पड़ताल कर रही है। और इस वक्त दो संवाददाता हमारे साथ जुड़े हैं, देवेंद्र सिंह हमारे साथ जुड़े हुए हैं, देवेंद्र चौहान, नरेंद्र प्रताप भी मेरठ से हमारे साथ जुड़े हैं और साथ ही साथ दिल्ली से आवेश उस्मानी भी जुड़े हैं। सबसे पहले देवेंद्र, मैं आपका ही रुख करना चाहूंगा। ये क्या क्लियर हो चुका है कि उसी रेप के आरोपी ने घर के बाहर नोट लगाया? इस बारे में एसपी का क्या कहना है और क्या वो गिरफ्तार किया गया, पकड़ा गया वो?
जी बिल्कुल राहुल, बता दूं बड़ौत कोतवाली का मामला है जहां एक रेप पीड़िता के घर जो नोटिस टाइप का जो धमकी भरा पत्र है वो चस्पा किया गया था। उस मामले पे अगर पूरी जांच की जा रही है, अगर बात सामने निकल के अभी ताज़ा अपडेट ये निकल के आई है कि जो आरोपी पैरोल पे छुटा हुआ था कहीं ना कहीं, तो उसको गिरफ्तार कर लिया गया है और पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है कि आखिर इसी अब जो दुष्कर्म जो आरोपी है इसने ये चस्पा किया है या किसी और इसके किसी साथी ने। अभी ये बात जांच का विषय बताई जा रही है और इस पूरे मामले पर कार्रवाई की बात कह रही है। जिस तरीके से ये चस्पा हुआ है और वो जो पीड़िता है उसका पूरा परिवार पूरा सदमे में है और कहीं ना कहीं डरा हुआ है और UTTAR PRADESH सरकार से भी ये जो अपनी सुरक्षा की मांग की है। और सबसे बड़ा जो सवाल होगा वो दिल्ली पुलिस के और UTTAR PRADESH पुलिस के लिए होगा कि उसको कल सुरक्षा कैसी दी जाएगी। जिस तरीके से जो छात्रा है, जो युवती है, वो डरी हुई है कि उसके साथ Unnao जैसी जो घटना को लेकर उसके अंदर जो दहशत बनी हुई है वो आरोपी ने उसके अंदर डाली है ये चीज़ें और उसके पूरे परिवार के साथ, जिसमें हालांकि गांव में पुलिस प्रशासन बड़ौत पुलिस द्वारा पुलिस लगाई गई है, लेकिन अभी परिवार संतुष्ट नहीं है, कहीं ना कहीं वो डरा हुआ और सहमा हुआ है। राहुल।
नरेंद्र, किसी का डर नहीं है, मेरठ पुलिस अलर्ट है पूरी तरह से, Baghpat पुलिस भी अलर्ट है, बावजूद इसके इस तरह की धमकी मिल रही है रेप पीड़िता को।
देखिए राहुल, जो सबसे बड़ी संजीदगी दिखनी चाहिए वो थाना स्तर पर दिखनी चाहिए और उसके बाद जो जिले में बैठे बड़े कप्तान हैं, एसपी हैं, वहां तक ये दिखनी चाहिए। लेकिन इस मामले में भी जो कार्रवाई हुई है वो बहुत देर से हुई है। BHARat Samachar की खबर को देखने के बाद कप्तान ने वहां पर पुलिस भेजी है सुरक्षा के लिए। लेकिन सवाल यह है कि जब ये पूरा मामला कल संज्ञान में आ गया तो कल शाम को ही पुलिस आखिर क्यों नहीं भेजी गई। दूसरी तरफ जो कप्तान है वो लगातार इस खबर को रोकने की जो है संवाददाता को बोल रहे हैं, तो ये एक तरीके से जताता है कि जो संवेदनशीलता है पुलिस की वो पीड़ितों के साथ उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। जिस तरीके से सरकार संवेदनशील है उतनी संवेदनशीलता पुलिस के कप्तानों।
चलिए मैं आपके पास आऊंगा, हमारे साथ विधायक बाड़ौत जुड़े हैं, आपका बहुत स्वागत भारत समाचार पे। एक लड़की को जिसके साथ रेप हुआ उसे ये धमकी मिल रही है कि अगर गवाही देने गई तो Unnao जैसे कांड तुम्हारे साथ भी हो जाएगा।
हाँ हाँ।
कृष्णपाल जी, क्या कहेंगे आप इस पर?
मेरा मेरा इसमें कहना है, अब जब से ये जानकारी पुलिस विभाग और सरकार की जानकारी में आई तब से इस पर पूरी गंभीरता से विचार किया जा रहा और सुरक्षा के पूर्ण उसके पुख्ता इंतजाम किया जा रहा उसमें।
हाँ। हाँ।
और मैं आपके माध्यम से भी और मुझे पहले भी जानकारी अभी सुबह हुई है अखबार के माध्यम से, मैं भी मैं भी इसमें अब दोबारा सब संबंधित अधिकारियों से या संबंधित गांव वालों से इस पे सबसे बात करूंगा और इसको पूरी गंभीरता से लिया जाएगा।
हाँ। हाँ।
ऐसी कोई घटना नहीं होने जा, दी जाएगी और किसी के साथ इस तरह का रवैया हो।
हाँ। और उसे सुरक्षा मिलेगी जो रेप पीड़िता है वो जाके अपना बयान दर्ज करा पाएगी दिल्ली?
हाँ बिल्कुल करा पाओगी। ये तो हम सबकी ड्यूटी सामाजिक दृष्टि से भी और प्रशासनिक से भी बनती है कि वो अपने बयान दे।
हाँ। चलिए, बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। कृष्णपाल मलिक ये बाड़ौत विधायक हैं, इनका कहना है कि निश्चित तौर पर वो खुद इस पर पुलिस के उच्च अधिकारियों से बात करेंगे और उसे पूरी सुरक्षा दी जाएगी।
Thank you.
नरेंद्र लगातार हमारे साथ बने हुए थे, आवेश जुड़े हुए हैं। आवेश, कल कितने बजे इस मामले में दिल्ली के किस कोर्ट में सुनवाई होनी है?
जी बिल्कुल, दिल्ली की रोहिणी जो जिला अदालत है उसमें कल सुनवाई होगी। हालांकि अभी तक
चलिए वह आवेश आपके पास आएंगे, बातचीत करेंगे। नरेंद्र लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लाइव जुड़े हुए हैं। नरेंद्र, विधायक भी कह रहे हैं कि कार्रवाई की जाएगी और लड़की को सुरक्षा दी जाएगी पूरी तरीके से।
बिल्कुल दिक्कत यही है हमारे सिस्टम के साथ, चाहे सामाजिक से जुड़े हुए लोग हों चाहे वो पुलिस के लोग हों, वो तब जागते हैं जब मीडिया इन सब चीज़ों को सामने लेकर आता है। हालांकि गांव की जो जानकारी है उसके मुताबिक जो आरोपी हैं गांव के ही रहने वाले हैं और वो उसके घर पर आकर पर्चा चिपका जाते हैं, धमकी भरा जो चिट्ठी है वो चिपका जाते हैं, लेकिन पुलिस के जो
नरेंद्र कह बहुत क्लियर रहे हैं और बहुत साफ है, जब तक खबर मीडिया में आ नहीं जाती तब तक प्रशासन जागता नजर नहीं आता। हालांकि एसपी कह रहे हैं, विधायक भी कह रहे हैं कि पूरी सुरक्षा दी जाएगी। आवेश उस्मानी लगातार हमारे साथ जुड़े हैं, क्योंकि पीड़िता को दिल्ली ही जाना है, मुखर्जी नगर में उसके साथ रेप की वारदात हुई थी। आवेश, किस कोर्ट में कितने बजे इस गवाही देनी है पीड़िता को?
जी जी बिल्कुल, दिल्ली की रोहिणी जिला अदालत में ये मामला जो है वो कल लगेगा, क्योंकि अभी कॉज लिस्ट जो है वो मामलों की तैयार नहीं हुई है। तो ऐसे में मैं अभी सही से नहीं बताया जा सक बता सकता हूँ कि कितने बजे ये मामला जो है वो होगा और कितने बजे पीड़िता की गवाही जो है वो दर्ज कराई जाएगी, क्योंकि देर शाम सात से आठ बजे के आसपास जो है वो कॉज लिस्ट तैयार होती है।
हम्म,
उसमें केस के नंबर बताए जाते हैं कि कौन सा केस जो है कितने नंबर पर लगेगा, किस नंबर पर सुनवाई होगी। तो उस हिसाब से हम आपको वक्त बता सकते हैं। जब तक कॉज लिस्ट तैयार नहीं होती है तब तक मैं नहीं बता पाऊंगा आपको कि कितने बजे मामले की सुनवाई होनी है। मगर तारीख फिक्स है, तेरह दिसंबर को दिल्ली की रोहिणी जिला अदालत में इस मामले में पीड़िता अपना बयान दर्ज कराने के लिए आएगी, क्योंकि ये मामला मुखर्जी नगर का था। मुखर्जी नगर थाने में ही एफआईआर दर्ज हुई थी, इसलिए दिल्ली की रोहिणी कोर्ट में इस मामले में कल सुनवाई होनी है।
शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए। आगे बढ़ते हैं, हरदोई के साणी थाना इलाके में।